अल्ला ही अल्ला किया करो, दुखना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, नाम उसी का लिया करो भारत भर से डिस्टिब्यूटर और होल सेलर बनने के लिए अभी कॉल करें, 9579-591975 तक्मीली फूट प्रॉडक्स प्राइविट लिमिटेड माले गाओं इंडिया जोरों की पुरानी से पुरानी लाइलाज तकली, जैसे घुत्नों का दर्द, पीच और कमर का दर्द, कंदे गर्दन और पेरों में दर्द के लिए संधी प्लस देशी शिफालाएं हैं, मर्द और ओर्दों के तमाम गुपत्रों को गाईलाज, पहली खुराग मेरत अंग्याज सर देखें, अगर आप हमसे इंडिया और इंडिया से बाहर दवाई हासिल करना चाहते हैं, इसक्रीन पर दियेगा नमबर पर कॉंटेक्ट करें, आईए प्यारे मुलक भारत की बहुत ये खास बड़ी दस ऐहम ख़बरों पर नजर डालते हैं, जीया नादरीन, सबसे पहले मैं अपील करूंगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाग सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाते हो कि आपको मुलक और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिलें, तो फिर आप इस चैनल से जुड़ जाएए, सबस्क्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को, बेल आईकॉन, घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आप के मुबाइल पर मिल सकें, और हाँ नाजरीन हम हर रोज एक अपील करते हैं कि प्लीज एक प्राइवट चैनल है, चैनल चलाने के लिए पूरी एक टीम काम कर रही है, बड़ा रूपिया पैसा खर्च होता है, अगर आप चाते हो कि ऐसे चैनल जो जो जल्म और जालिम हो के स्क्रीन पर आप नजर डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है, और अगर आप ऑनलाइन पैसा बेच कर मदद करना चाते हैं, तो गूगल पे, फोन पे और पेटियम, तीनों का नंबर एक ही है, डबल नाइन, टू थीरी, डबल टू, डबल थीरी सिक्स वन, अल्ला ने जो भी आपको ताकत दी है, उस एतिवार से आप हर दिन, या हफ़ते, या महीने में एक बार ही सही, मगर पाबंदी से दो सौपास, सो हजार रुकी जो आप मदद कर सकते हैं, मदद कीजिए, और चैनल को मदद कीजिए, नाजरे आज जमिरात का दिन शुरू हो रहा है, और आज का हमारा बड़ा एहम उनवान है, कि आखिर अल्ला रबल इस्जत ने हमें रमजान क्यों दिया था, रमजान क्यों आया था, क्या हमने खोया, क्या पाया, किस तरह हमने गुजारा, और क्या करना चाहिए अब, तो इन तमाम बातों पर बड़ी अहम बात होगी, अपनी पूरी फैमिली के साथ रात सालिदों वजे इस बयान को लाइव आप जरूर सुनिये, आई नादिर, पहली बड़ी खबर इस वकत मेरे लिगाओं के सामने आ रही है, जो बड़ी अच्छी और खुशी की खबर मानी जा रही है, कि गद्दारी पर सुप्रीम कोट ने आखिर रुक लगा दी, दफ़ा एक सचौबीस एक के तहद किसी पर अब एफायार दरज ना करने का हुक्म सुप्रीम कोट ने दे दिया, और इस दफ़ा के तहद गिरफतार अफराद को जमानत और राहत के लिए अदालत से रुजू करने की सहूलत मिल गई, राहुल गादी ने बड़ी टिपनी करते हुए ये कहा, कि सच बोलना हुबल वतनी है, वतन से प्यार है, गद्दारी नहीं है, एक्चल में वक्त की हुक्म क्या कर रही थी, कि जो भी सच बोल रहा है, इनकी गलत नीतियों के खिलाप बोल रहा है, तो वो अंग्र बोलने वाला हो, या बोलने वाला हो, लकिन सुप्रीम कोट ने अब इस गद्दारी वाले गद्दार कानून पर गोया के रुक लगा दी है, और दफ़ा वन ट्वारे के तहत किसी पर एफायार दर्ज ना करने का हुक्म जारी कर दिया है, मैं आपको बतारूं कि इस कानून के रद किया जाने के बाद बकाइदा शरजी पवार और तमाम ही लोगों ने रष्टवादी कॉंगरेज तमाम ही लोगों ने बकाइदा इस फैसले पर खुशियों का इजहार किया, मैं आपको बता दू कि हमारे हर दिल अजीज नौजवान, एडुकेट, वकील, शाहिद नदीम साफ जो हमारे जमियत अलमा के बकाइदा एडुकेट है, लिगल एडवाइजर है, इन्होंने भी बकाइदा मुलक से बगावत के चानून 124A का पसे मनज़र पूरा बयान किया है, और पूरी तरीके से पूल खोल के रखा है कि किस तरीके से इस चानून का हकुमत अ बकाइदा जल्मा के बगाउन के र fare, अलमा एडुरिऑ-डोन के लिए उमियत ओल्मा के खलाएदा 堂धों के लिए लड़ते थे, और अग्रेज हकुमत के खलाब बकाइदा बोलते थे, लिखते थे, भाश्न करते थे, तो अंग्रेज़ करते थे लिएृता, इसे ओलमा के मगर उसी कानून का गलत इस्तेमाल किया जा रहा था जिस पर अलहमदोलिल्ला सुप्रीम कोट ने रोक लगा दिया अई लादे दूसरी बड़ी खबर रियासत महराश्ट के मुंबई से हमारे रिपोटर मुफ्ती अबू अयूब ने बताया कि राश ठाकरे को जान से मारने की धंकी की खबरे आ रही है और अब मुसल्मानों की तरफ शक की सुई गुमाने की कोशिश की जा रही है चल्में राश ठाकरे का मकसदी यही है जो हनुमान चालिसा और अजान को लेकर जो मुद्दा उठाया हिंदू मुसल्मान करवाने का मकसद है तब उसमें तो कामियाब हुए नहीं तब इनको धमकी आ गई तो उस धमकी में भी मुसल्मान को कैसे गुसरा जाए इसकी बात की जा रही है अर्दू अलफास के इस्तेमाल का दावा किया जा रहा है यानि अर्दू अलफास के इस्तेमाल से शक्की सुई मुसल्मानों के तरफ गुमाने की कोशिश की जा रही है बाला नंद गाउं करने तो धमकी देते वे का कि राश ठागरे को कुछ हुआ तो महाराष्ट जल जाएगा तो मैं आपको बता दूँ कि राश ठागरे को तो बकाइदा भाजपा के संसद ने धमकी देते हुए ये कहा है कि राश ठागरे आयोध्या आ नहीं सकता जब तक कि उत्तर भारतियों से हाथ जोड़कर माफी ना मांगे और इतने सक्त अलफाद बीजे पी के संसद ने कहा है कि राश ठागरे के बाप की ताकत नहीं है कि वो माफी मांगे बगिर आयोध्या आ जाए तो राश्ठाकरे को जवाब जो है हिंदू भाईयों नहीं दे दिया है राश्ठाकरे का जो नफरती भूंगा खुला था मुँ तो उसका भी जवाब खुद हमारे महाराश्ट से लेकर भारत भर के हिंदू भाईयों नहीं दे दिया है आई रादिन बड़ी खबर इस वकत मुंबई से ही आ रही है जहां मुंबई के मुंबरा जे खबर आ रही है मुंबरा पुलिस ने चापे की आड़ में 6 करोड रूपे पुलिस वालों ने लूटे थे जहां तोड़ी पानी जब होती न कि ये लोग चापा मारते हैं तो अक्सर ये सुनने में आता है जो बड़ी अच्छा नहीं लगता है कि ये ये भी बकाइदा मुलक से बड़ी ख़तारी है कि कुछ पुलिस वाले इस तरीके से हरकत करते हैं कि जिस माल पर चापा मारा गया वहीं पर तोड़ी पानी करके मामले को रफ़ा दफ़ा कर देते है तो खबर आरी है कि इस मामले में मुमरा पुलिस इस्टेशन के अफसरान ने अपने मुखबरों के साथ मिलकर 12 अपरिल को बॉम्बे कालोनी में एक खिलोने के बेवपारी के घर पर चापा मार कर 30 करोड नकदी बरामत किये थे मगर उस पर कारवाई करने के बजाए उन पुलिस वालों ने 6 करोड रुपे जवरन रख लिए और बाकी लोटा कर मामला रफ़ दफ़ कर दिया था आगर तीन पुलिस अफसरान तीन अफसरान और साथ पुलिस एहलिकार मौतल कर दिये गए हैं एसी पी और सीनियर इस्विन इस्प्रक्टर के खिलाब मौकमाती तफ्टीश का हुक्म जारी कर दिया गया है आई रादिन रियास्ते करनाटक से नीच खबरें नीच नाटक करनाटक में तो लगातार हो रही है हिजाब के नीच नाटक वही से शुरू हुई थी वहाँ के कुछ आतंकी जहन के लोगों ने ये मसला शुरू किया था और अब फिर बकाइदा आतंकी लोगों ने एक मस्जिद के मीनारे पर भगवा जंडा लहराया बेलगावी में मुसल्माना ने करनाटक में इसको लेकर जबर्दस्त गम औ घुस्सा पाया जा रहा है शर्पसंदों और इन आतंकीों की गिरफतारी का डिमांड किया जा रहा है मैं आपको बता दूँ के करनाटक में नीच नाटक बदस्तूर शुरू है और अब मजहभी हम आंगी को विगाने की कोशिश की गई आज तक की रिपोर्ट के मताबक रियासत के बिल गावी जिला की एक मस्जिद में कुछ भगवा आतंकीों ने भगवा जंडा लहरा दिया मस्जिद पर भगवा जंडा लहरा ने का ये वाक़ए दो गुदिश तकल बुद के रोज पेश आया जिसके बाद मुसल्मानों में सकत घुसा पाया जा रहा है जिसकी वज़े से घुड़े बिघड़ेंगें मुस्ब्य समाज के जिम्मेदारों उन्हें है पुलिस को शकायत दे कर मुजरिमों को जल्द से जल्द गृफतार करने का मितालबा किया है मैं आपको बता दू कि इस से पहले वाले गुजिशता हफते में भी करनाटक के एक चर्च में भी भगवा जंडा लेराया गया था इसके लावा चर्च में हनुमान की तस्यूरी भी रख दी गई थी ये वाक्या भी वहीं पर करनाटक में पेश आया था बड़ी खबर फिलहाल राची से आ रही है जिया एक आई एस अफसर है पूजा सिंगल जारखंड मनी लांडरिंग मामले में गरफतारी की तलवार लटक गई पांच दिनों की एडी तहवील में उनको ले लिया गया कोलकता समेत उनके कई नजदी की अफराग के ठिकानों पर भी छापे मारे गए हैं मैं आपको बता दूँ कि उनके शोहर अभी शेक जाबी कुछ फाइले लेकर शाम को एडी के दफ्तर पहुंची बात दे बताया गया कि एडी ने पूजा सिंगल के खिलाफ एफ आई आर दरज कर लिया और साथ ही उनके गरफ्तारी के लिए जरूरी कारवाई भी शुरू कर दी गई ये बताया जाता है कि गरफ्तारी के बाद एडी आफिस में ही उनका मेडिकल टेस्ट तिब्वी मौाइना करवाया गया इसके लिए उन्हें सदर अस्पतार से डॉक्टर की एक टीम को बुलाया गया उन्हें पांच रोज के लिए एडी की तहवील में दे दिया गया है जहारखंड मनी लॉंडरिंग मामले में ये आई एस अफसर पूजा सिंगल को तहवील में ले लिया गया आई नादेर रियास्ते महाराष्ट के नांदेर से बड़ी खबर आ रही जिए मैं आपको बता दूँ के जमाते इसलामी हिंद नांदेर की जानिब से एक शानदार तकरीब एडे मिलन एडे मिलन तकरीब का इनकाद अमल में आया तकरीब में अलग अलग मुख्तलिफ मजभी रहनुमाओं और धर्म गुरूओं को मदعू किया गया सब ने शिरकत भी की एडे मिलन तकरीब में मुलक के मौजूदा हालात में मुसल्मानों के खिलाए जा रही नफरत पर करने की कोशिश की जा रही है इसलिए गुजश तकल इस परगाम में इस बात को भी बोला गया कि ऐसे परगाम की इस वकत महाराश्टी नहीं मुलक भर में जरूत है क्योंकि मुलक में नफरती भूंगे बजाये जा रहे हैं दंगे फसाद का नफरतों का माहुल बनाया जा इसलिए ऐसे परगामों की सख्त जरूरत है परगाम में महमाने खुसी की ऐसे से शिव श्री गंगर धर शाब ग्यानी ओतार शिंग महांत श्री धर बाबाजी ऐसी रक्टर सूपान राओ श्रीर सागर और दीगर कई एहम शख्सियात ने शर्कत की और इस शांदार परगा में बकाइदा मुलक की आजादी में मुसल्मानों की कैसी खुर्बानिया योगदार और कर्दार रहा है और ऐसी मुलक की तामी तरकी मुलक के विकास में मुसल्मानों की खिआ रही है इसको भी तफसीली तोर पर इस प्रोगाम में बयान किया गया और लाओडी स्पिकर में अजान के खिलाफ राश्टाकरे की जानीब से दी जा रही धमकियों का भी जिक्र किया गया और इस बयान को सियासी हद खंडा बताते हुए इसके खिलाफ आवाज उठाने की भी नसीहत की गई है ना जिस उठा बड़ी खबर आ रही है दिल ले से जी अहां वाईस प्रेस्डेंट एम वेनकेनाइडों ने बुद केरूद मुखतलिफ रियासतों में बरसरे इक्तिदार सियासी जमातों सियासी पार्टियों से ये अपील की कि मुखतलिफ सियासी जमातों को मुदी जी के मिलकर तावन करना चाहिए ताके मुलक का विकास हो सके और मुलक में पुर अमन माहोल को यकीनी बनाया जा सके और तरकी आफ़ता मुलक का खाब पूरा किया जा सके इस तरी जिस अपील नायव सदर एम वेनकेनाइडों ने तमाम सियासी पार्टियों से किये बहुत दात, सब का विकास, लेकिन आपने किसी को साथ नहीं लिया बलके जहां जिस स्टेट में आपकी हुकमत नहीं हैं तो आपने उस उस तेट को वहां की स्टे Gary baka ये वे पूरी तरीगे से उनको कुचलने का, दबाने का, सताने का काम किया है। आपने किसी भी स्टेट की नहीं की है जहां पर आपके हुकुमत नहीं है तो आपने किसी को साथ लिया ही नहीं और आप श्री लंका के बुरे हालात को देखकर अब आपको भी चिंता सताने लगी है तो अब आप विनेकनाइड जैसे लोगों से कहल वा रहे हैं कि सब को चाहिए कि मुदी जी का साथ दे पहले आप साथ दे और जहा तक के वनेकनाइड ने कहा है कि मुलक में पुर अमन शांत का माहूल बनाने के लिए मुदी जी का साथ दे तो लोग सोचल मीडिया पर ये भी कमेंट कर रहे है कि किसी का साथ देने की दूरत नहीं है मुदी जी से कहिए कि आप अपने मन में ये लहरा कर डंगे फसाद करवा रहें मुदी जी सिर्फ आप उनके खिलाफ बोल दीजिए एटोमेटिक मुलक में अमन का माहूल बन जाएगा लेकिन आपके खामुश रहने की वज़े से इन आतंकियों के होसले बढ़ रहे हैं इसलिए लोग कह रहे हैं विनके नाइडो से कि अपने पी-म से ही कह देजिए कि आप सिर्फ मुझ खोल दीजिए और इन आतंकियों के खिलाफ कारवाई की बात कर दीजिए तो सारा मुलक में अमन फैल जाएगा आई रादें दिल्ली से बड़ी ख़वर आ रही है आप जानते हैं कि दो साल से जेल की सलाकों में बंद स्टूडन्ट लीडर गुलफशा फातिमा की अरदी पर हाई कोट ने दिल्ली हुकुमत को नोटिस दिया आप जानते हैं कि दिल्ली हाई कोट ने बुद के रोज दिल्ली फ़सादात के मामले में तल्बा लीडर एक्टिविस्ट गुलफशा फातिमा की अरदी पर दिल्ली हुकुमत से जवाब मांगा है आपको याद होगा कि दिल्ली हुकुमत भी बताने के जरूत नहीं है जिया इन लोगों ने किस तरीके से C.A.A. के मौके पर बकाइदा मुस्लिम बेटियों को मुस्लिम तल्बा यूनियन लीडर्स को दबाने को चलने का काम किया और जिल के सलाखों में ठूस दिया है बेटियां भी आज तक दो साल से जिल में टैद है जिल के सलाखों में तो अब जनाब तल्बा लीडर गुलफशा फातिमा ने हाई कोट में अरजी दी जिस पर दिल्ली हुकुमत से हाई कोट ने जवाब मांगा है और दिल्ली हुकुमत को नोटिस दी है आई लादिन बड़ी खबर आ रही है रियास्ट मद्परदेश के उजएन से इन दोर से हमारे रिपोर्टर मकसूद लोदी और इर्शाद शेकिल शेख ने बताया कि अब ग्यान वापी मस्जिद के यी तर्द पर उजएन में भी मस्जिद का तनाज़ा सामने आया है मस्जिद का विवाद सामने आया है ग्यान वापी मस्जिद तनाज़े की तर्द पर मद्परदेश के उजएन में भी एक पुरानी मस्जिद के अंदर गनेश और शिव की मूर्तियों के होने के दावे को लिखकर विवाद शुरू हो गया है महामंदलेश वर महराज दे अजएन शुप्रा नदी के किनारे वाकि एक हजार साल पुरानी मस्जिद में बगवान शुप और गनेश की मूर्तियों के नसिर्फ होने का दावा किया बलके बनारस ग्यान वापी मस्जिद की तरद पर उजएन मस्जिद का सरवे करने और उसकी वीडियो गिराफिक करने का डिमांड किया है आपको मैं बता दूँ कि इस मुलक का ये मुद्दा बिलकुल नहीं है लेकिन क्या करें बाबरी मस्जिद पर 25-30 साल तक के रोटियां सेकी गई और बाबरी मस्जिद ने बहुत कुछ दे दिया राम मंदिर ने बहुत भीक के तुकले और रोटियां दे दिया है कुर्सियां दे दिया है तो अब राम मंदिर का मुद्दा भी खतम हो गया है और गरीबी का मुद्दा बोल गया है तो गरीबी का मुद्दा ना उचले आत्म हत्या का मुद्दा ना उचले बेरोजगारी का मुद्दा ना उचले तो कुछ तो चाहिए तब बाबरी मस्जिद राम मंदिर का मुद्दा खतम हो गया है मुसल्मानों ने सुकून के साथ मान लिया है तो कुछ तो मुद्दे चाहिए तब ग्यान वापी उज्जैन ऐसे तमामी मुद्दों को ताज महिल जैसे मुद्दों को उचाला जाना बहुत जरूरी है ताकि जनता का ध्यान असल मुद्दों से हटा रहे आज़े नदे आखरी बड़ी खबर आ रही है आप जानते हैं कि दिल्ली में भी बुल्डूजर की घटिया सियासत शुरू है जी घटिया रागियती शुरू है और बुल्डूजर को शाहिन बाग यानि मुसल्मानों के इलाकी नजर आ रहे ये भी एक खास बात है बुल्डूजर और बुल्डूजर का ड्रावर और हकुमत को शाहिन बाग जैसे इलाकी नजर आ रहे तो अब बुल्डू दरवाले गट या सियासत के खिलाव बारा से ज़्यादा संगटनाओं बारा से ज़्यादा तन्जीमों ने मार्च किया हकुमत पर गरीबों को कुचलने का इल्दाम लगाया और कार्पुरेट को फरोग देने और फिरका परस्ती हिंदों मुसल्मानों में नफरते पैदा करने का इन बारा तन्जीमों ने इल्दाम लगाया है वहीं पर खरगों की भी बड़ी खबर आ रही है कि जम्यत अल्माई हिंदों से खरगों के मुसल्मानों ने अपील किया है और वो अपील क्या थी कि अब शुराज सिंग्च चौहान की हकूमत मुसल्मानों के घरों और मकानों पर बुल्डूजर चलाने के लिए जी हां वो असूली वाला कानून इस्तेमाल करेगी इसलिए हज़रत मौन अर्शद बद्दी ने फौरान कोट का धरोजा खट-खटाने की तैयारी कर लिया है ताकि खरगोन में भी यक तरफा जिस तरीके से कारवाईया हुई है पुलिस वालों की, बुल्डूजर की, हकूमत की वो घड़िया कारवाईयों से, एक तरफा कारवाईयों से मुसल्मानों को बचाया जा सके इसलिए बकैदा हदरत मुना अर्शद मद्दी जमियत अलमा हिंद ने हकूमत के खिलाफ कोट का धरोजा खट-खटाया है जोड़ों की पुरानी से पुरानी लाईलाश तकली जैसे घुट्णों का दर्द, पीच और कमर का दर्द, कंदे गर्दन और पेरों में दर्द के लिए संधी प्लस-प्लस एक संजीमनी बूटी की तरह है या यू कहें कि एक स्थाई इलाज साबित हो चुका है लाख लोग इसे अपना चुके है और दर्द पर विजे प्राप्त कर चुके है जब हम निमेत रूप से संधी प्लस-प्लस से मालिश करते हैं तो तवचा इसे तुरंट आफजर करके जोड़ों के सुक्षमतन अवस्ता में पहुचा देती है जिससे जोड़ों में ब्रट का सर्कूलेशन बढ़जाता है और जोड़ों के मासपेश्यों में मजबुती आती है आंतरिक सुजन समाप्त हो जाती है जिससे दर्द में आराम तो मिलता ही है साथ-साथ जोड़ों में नई शक्ती भी आती है झाल झाल